नमस्कार मित्रों, आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel M K smart classes में स्वागत। आज हम 30 july 2023 दैनिक समसामयिकी करंट अफेयर्स के बारे में बात करेंगे। तो आइए साथियों, आज का first question, ACC men's emerging Asia cup 2023 की उपविजेता टीम कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत। एसीसी इसका full form Asian cricket council है। 2023 में मेजबान कंट्री श्रीलंका है और विजेता पाकिस्तान बना और उपविजेता भारत बना है। एसीसी का मुख्यालय कुआलालंपुर मलेशिया में पड़ता है और एशिया कप 2023 में man of the series Nishant Sindhu बना, जो भारत की टीम से है। इसके अलावा महत्वपूर्ण ट्रॉफियाँ, रणजी ट्रॉफी, इसका विजेता सौराष्ट्र सौराष्ट्र है और उपविजेता बंगाल है। इसके बाद आईपीएल 2023 के बारे में बात करें साथियों, तो इसका 2023 में सोलहवां संस्करण हुआ और इसमें कुल टीम 10 टीमों ने भाग लिया और दो आईपीएल 2023 में विजेता चेन्नई सुपर किंग्स बनी, जो लगातार पांचवी बार बनी है और इसके कम कप्तान एम एस धोनी है और उपविजेता टीम गुजरात टाइटंस है। और आईपीएल 2023 में ऑरेंज कैप शुभमन गिल को मिला और, और पर्पल कैप मोहम्मद शमी को मिला। इसके अलावा साथियों, ICC one day world cup 2023 का मेजबान कंट्री हमारा भारत देश है और इसके हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान को बनाया गया है। आज का दूसरा क्वेश्चन, हाल ही में जी ट्वेंटी पर्यावरण और जलवायु स्थिरता कार्य समूह की फोर्थ बैठक प्रारंभ हुई है, तो इसका उत्तर हो जाएगा चेन्नई में प्रारंभ हुई है। इसका मुख्य उद्देश्य प्लास्टिक का उपयोग रोकना और दूसरा है जलवायु परिवर्तन को रोकना है। इसके अलावा जी ट्वेंटी की बात करें साथियों, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई और इसमें 19 देश व एक यूरोपियन संघ शामिल है। इसका मुख्यालय नहीं होता है, एकमात्र संगठन है जिसका साथियों कोई मुख्यालय नहीं है। और भारत के शेरपा अमिताभ कांत है और 2023 में इसका संस्करण अठारहवां है और 2023 में मेजबान कंट्री हमारा भारत है और 2024 में ब्राज़ील होगा और 2022 में इंडोनेशिया था और 2023 में इसकी theme one earth one family one future है। इसके अलावा साथियों, जी ट्वेंटी के अन्य महत्वपूर्ण बैठकें, जी ट्वेंटी संस्कृति समूह की थर्ड बैठक हम्पी कर्नाटक में हुई और जी ट्वेंटी रोजगार की थर्ड बैठक जिनेवा में हुई। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है क्योंकि साथियों ये भारत में न होकर जिनेवा में हुई है। जी ट्वेंटी पर्यटन समूह की थर्ड बैठक श्रीनगर में हुई है।
इसके इसके साथ ही साथियों, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन है और गवर्नर आर एन रवि है। आज का तीसरा प्रश्न, हाल ही में चौबीसवां कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा 26 जुलाई को मनाया जाता है प्रतिवर्ष। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 26 जुलाई 1999 को भारत ने पाकिस्तान को युद्ध में हराया था। 2023 में चौबीसवां विजय दिवस मनाया गया है और इस कारगिल विजय दिवस में एयरफोर्स द्वारा ऑपरेशन सफ़ेद सागर चलाया गया है और भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन विजय चलाया गया है। इसके साथ ही साथ ही महत्वपूर्ण ऑपरेशन ऑपरेशन मेघदूत ये उन्नीस सौ चौरासी में हुआ, जो सिया, सियाचिन विजय के लिए चलाया गया था। दूसरा ऑपरेशन करुणा जो म्यांमार में म्यांमार में चलाया गया। तीसरा ऑपरेशन कावेरी जो सूडान में सहायता के लिए चलाया गया और इसमें आईएनएस सुमेधा ने भाग लिया था। चौथा ऑपरेशन गंगा जो यूक्रेन में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाया गया था। इसके बाद ऑपरेशन देवी शक्ति, ऑपरेशन देवी शक्ति ये अफगानिस्तान में फंसे भारतीयों को लाने के लिए चलाया गया है। आज की क्लास का चौथा प्रश्न, किस राज्य ने C S I S F की तर्ज पर औद्योगिक सुरक्षा बल गठित किया? तो इसका आंसर हो जाएगा RAJASTHAN. R I S F RAJASTHAN औद्योगिक सुरक्षा बल, इसका मुख्य कार्य औद्योगिक इकाइयों की सुरक्षा करना। और हाल ही में इसकी तीन बटालियन की स्थापना की जाएगी, भिवाड़ी, दूसरी बालोतरा और तीसरी चित्तौड़गढ़ में की जाएगी। राजस्थान की बात करें साथियों, राज, राजधानी जयपुर है और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत साहब हैं और गवर्नर कलराज मिश्र है। आज का हमारा अंतिम प्रश्न, किस राज्य में देश की पहली ई स्पोर्ट और ब्रेक डांस अकादमी की स्थापना की जाएगी? तो इसका आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में की जाएगी। क्यों की जाएगी? क्योंकि ये ई स्पोर्ट और ब्रेक डांस ओलंपिक गेम और एशियन गेम में शामिल किया गया है, इसी वजह से। इसके इसके बाद मध्य प्रदेश की बात करें साथियों तो राजधानी भोपाल हो गई और हाईकोर्ट जबलपुर में है, जो भोपाल में न होकर जबलपुर में है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है और राज्यपाल मंगूभाई पटेल है। और मध्य प्रदेश में आयोजित हुआ पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम जो भोपाल में आयोजित हुआ और पांचवा क्रम का था और इसका शुभंकर आशा था और इसमें विजेता महाराष्ट्र बना और दूस, दूसरे स्थान पर हरियाणा बना। अगर साथियों आपको हमारी क्लास पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।